राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम, जो आपका RKSMB SA-3 होने वाला है RKSMB के, तो उसका जो आपका पेपर होगा वो 29 और 30 तारीख को होने वाला है। तो 29 तारीख को जो आपका पेपर होगा वो हिंदी का और गणित का पेपर होगा, और 30 तारीख का आपके जो इंग्लिश का पेपर होगा। 7th क्लास की बात कर रहे हैं हम। सबसे पहले हम गणित का पेपर देखेंगे, फिर हम आपके हिंदी का और इंग्लिश का पेपर इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये पेपर आपके जो 29 और 30 तारीख को पेपर आयोजित किया जाएगा, उनके द्वारा खुद के द्वारा ये पेपर भेजा गया है RSCERT उदयपुर की ओर से। तो इसी टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और आपका जो गणित का पेपर है पहले देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने है, इनमें संख्या दे रखी है, इस संख्या में अंक 8 का आपको स्थानीय मान बताना है। देखो स्थानीय मान का प्रश्न आपके 100% पूछा जाएगा, तो ये इसको आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। स्थानीय मान 8 का पूछा है तो आपको पहले लिखना है 8, और फिर 8 के बाद में कितने अंक हैं, 1 2 3, तो 8 के लगा दो 3 0, तो 8 का स्थानीय मान कितना आ जाएगा इसमें, 8000 आ जाएगा। इसमें देख लो 8000 कहाँ पे उत्तर दे रखा है, यही अपना आंसर होगा। तो बी वाला उत्तर अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे आपको उत्तर को ढूंढना है। अगला प्रश्न है, एक मोबाइल का मूल्य 8525 रुपये है, तो ऐसे ही 5 मोबाइलों का मूल्य ज्ञात करना है। तो देखो एक मोबाइल इतने रुपए में आ रहा है तो 5 कितने में आएगा, तो इसको हम 5 से गुणा करेंगे, 8525, इसको गुणा करेंगे 5 से, पाँच सौ पंजे पच्चीस का 5 हासिल किए 2, पाँच सौ दस और दो बारह, हासिल का 1, पाँच सौ पंजे पच्चीस और एक छब्बीस, हासिल किए 2, पाँच सौ आठों चालीस और दो बयालीस। तो कितने रुपए बन रहे टोटल, बयालीस हज़ार छः सौ पच्चीस। बयालीस हज़ार छः सौ पच्चीस कौन से ऑप्शन में दे रखे हैं, डी वाला उत्तर में दे रखा है, तो बस यही अपना करेक्ट आंसर होगा। ऐसे ही एक क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ कि अगर एक पेंसिल का मूल्य 3 रुपये है, एक पेंसिल कितने की आती है, एक पेंसिल आती है 3 रुपये की मान लेते हैं, एक पेंसिल का मूल्य 3 रुपये है, तो आपको ऐसे मान लो 25 पेंसिलें लानी है। कितनी पेंसिलें, 25 पेंसिल है, तो 25 पेंसिलों का कितना रुपया होगा, आप कमेंट करके इसका उत्तर ज़रूर बताना। अगला प्रश्न है, दी गई घड़ी में कोण एक्स का आपको मान बताना है। ये जो कोण है वो कितने डिग्री का बन रहा है। देखो 12 से 1 2 और 3 पे आती है तो ये कितने का कोण बनता है, ये कोण बनता है 90 डिग्री का। वैसे ये 6 से 9 पे जाएगा तो 90 का है, 7 से 10 पे जाएगा तो 90 का है, 8 से 11 पे जाएगा तो 90 का है, और 9 से 12 पे जाएगा तो भी 90 का है। 90 डिग्री के कोण को क्या कहा जाता है, 90 डिग्री के कोण को समकोण कहा जाता है। पूरक कोण क्या होता है, दो कोणों की जोड़ 90 डिग्री होती है, इसको हम पूरक कोण कहते हैं। अधिक कोण जिसका मान 90 से ज़्यादा होता है और 180 से कम होता है वो अधिक कोण होता है। न्यून कोण जिसका मान 0 से अधिक और 90 से कम होता है उसको हम न्यून कोण कहते हैं। तो यहाँ पे उत्तर क्या आ जाएगा आपके, ये देखो इसमें एक एक में 30-30 डिग्री का कोण है, ठीक है, तो ये 30 डिग्री 60 डिग्री ये 90 डिग्री हो जाएगा। तो ये कितने का कोण हुआ आपके, 90 डिग्री का कोण हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संख्या पाँच हज़ार आठ सौ उनसत्तर में कम से कम कौन सी संख्या घटाई जाए कि वह तीन से विभाजित हो जाए। अब देखो इसमें आपको क्या करना है, तीन से विभाजित करने के लिए पहले संख्या चेक करनी पड़ेगी, इनको जोड़ के देखते हैं। तो पाँच और आठ तेरह, तेरह और छः, तेरह और छः हो जाएगा आपके नौ, उन्नीस, उन्नीस और नौ कितने हो जाएंगे, अट्ठाईस हो जाएंगे। मतलब इसमें भाग तो पूरा पूरा नहीं जाएगा, तो भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा तो इसमें से संख्या आपको घटानी पड़ेगी, जो शेषफल बचेगा उसको। तो हम क्या करेंगे, पाँच हज़ार आठ सौ उनसत्तर में भाग देंगे तीन का। इसमें तीन से भाग करेंगे तो एक बार भाग जाएगा, तीन एकम तीन, दो बचेंगे अट्ठाईस, और तीन नम सत्ताईस, फिर एक बचेगा सोलह, तीनों पंजे पंद्रह, फिर एक बचेगा ऊपर से हो जाएगा नौ, तो कितना हो जाएगा उन्नीस, फिर उन्नीस में भाग जाएगा तीन छंग अट्ठारह। तो कितना घटाना पड़ेगा, ये जो एक शेष बचा हुआ है इसको इसमें से घटाना पड़ेगा, तो तीन का भाग इसमें पूरा पूरा चला जाएगा। तो इसका उत्तर हम क्या करेंगे, एक कर देंगे। तो ये एक इसमें से घटाएंगे तो इसमें तीन का भाग पूरा पूरा चला जाएगा। अगले क्वेश्चन में दिए गए आयताकार कागज़ के टुकड़े दो समान आयत के काटे गए हैं, इनमें छायांकित भाग का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखो पूरे पहले तो आपको पूरे का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, अठारह इंटू दस करेंगे तो अठारह लंबाई इंटू चौड़ाई कितना हो जाएगा, ये एक सौ अस्सी हो जाएगा। ये तो पूरे आयत का क्षेत्रफल हो गया। अब इसमें से दो ये पट्टियाँ इसमें से कम करनी पड़ेगी, तो एक पट्टी का क्षेत्रफल इसका और इसका बराबर ही है, इसकी चौड़ाई कितनी है, ये देखो टोटल तो है अठारह और यहाँ तक कितना है चौदह, ये कितना है चार है, और ये टोटल तो है दस और ये है चार, कितना बचेगा छः। तो ये छः इंटू चार, छः चौक चौबीस, और ये चौबीस ये वाले, ये कितना है दस, तो सेम टू सेम ये भी है, ये भी चौबीस, तो ये अड़तालीस इसमें से कम करेंगे, एक सौ अस्सी में से अड़तालीस को घटाना पड़ेगा, तो बाकी जो बचा अपना आंसर होगा। तो घटाएंगे इसमें से आठ में दस में से आठ गए तो दो, और सात में से चार जाएगा तो तीन, और एक का एक, उत्तर कितना बचेगा एक सौ बत्तीस। एक सौ बत्तीस कहाँ दे रखा है, एक सौ बत्तीस ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, बस यही अपना करेक्ट आंसर होगा। ऐसे आपको सवालों को हल करना है। फिर अगला जो पेपर है आपके, ये हिंदी का पेपर है, ये हिंदी का भी पेपर आपके उनतीस तारीख को ही है सुबह पहले। तो सबसे पहले आपको हिंदी का होगा, फिर गणित का, और लास्ट में आपके तीस तारीख को इंग्लिश का है। तो हिंदी का भी देख लेते हैं पेपर। दुर्गम शब्द का आपको विलोम शब्द बताना है, तो दुर्गम का विलोम क्या हो जाएगा, सुगम हो जाएगा। दुर्गम का क्या हो जाएगा, सुगम हो जाएगा, तो इसका आंसर हम सुगम करेंगे। ऐसा ही आपको मुश्किल का पूछे तो मुश्किल का आसान हो जाएगा। नवीन शब्द में आपको प्रत्यय बताना है।
तो नवीन शब्द में आपके इन प्रत्यय हो जाएगा। क्या प्रत्यय है इसमें? इन प्रत्यय। तो ये, ये, ये वाला इन आपके आंसर होगा। नेक्स्ट है ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का आपको अर्थ बताना है। तो ईंट का जवाब पत्थर से देना मतलब कड़ी प्रतिक्रिया देना। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके स वाला उत्तर, कड़ी प्रतिक्रिया देना, यही इसका करेक्ट आंसर होगा। ईंट पत्थर से युद्ध लड़ना गलत है, पत्थर फेंक कर नुकसान करना ये भी गलत है, जवाब के साथ पत्थर देना ये भी गलत है, तो कड़ी प्रतिक्रिया देना यही इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न चौथा पांचवा, इनके उत्तर इस गद्यांश को पढ़ करके देना है। एक जंगल के निकट दो राजाओं के बीच घोर युद्ध हुआ, एक जीता और दूसरा हारा। सेनाएं अपने नगरों में लौट गई, सेना का एक ढोल पीछे रह गया। और युद्ध के बाद एक दिन आंधी आई, आंधी की हवा में वह ढोल लुढ़कता लुढ़कता एक सूखे पेड़ के पास टिक गया। तेज़ हवा चलते ही पेड़ की टहनियाँ ढोल पर टकराती टकरा जाती और डमाडम की आवाज़ गुंजायमान होती। तो प्रश्न ये आपके कि युद्ध के बाद सेनाओं ने क्या किया? तो युद्ध के बाद सेनाएं ढोल बजाने लगी, ढोल लुढ़काने लगी, सेनाएं आंधी से बचने का प्रयास करी और सेनाएं अपने नगरों में लौट गई। तो इसका उत्तर करेंगे सेनाएं अपने नगरों में लौट गई। जंगल में किसकी आवाज़ गुंजायमान होती थी? शेर की, सेना की, ढोल की, आंधी की। तो इसका सही आंसर करेंगे हम इसमें ढोल की। तो स वाला उत्तर इसमें सही होगा। ये थे आपके हिंदी के क्वेश्चन। अब हम आपका इंग्लिश का पेपर देख लें। इंग्लिश का एक प्रकार से आपके पैराग्राफ दे रखा है, इसको पढ़ करके उत्तर देने हैं। तो पहले आप पैराग्राफ को ढंग से पढ़ेंगे और अगर आप समझ में कुछ नहीं आता है तो लाइन टू लाइन आपको कैसे उत्तर मिलाना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे आपका पहला प्रश्न है ये, what did Pushkar find in the woods on the on one morning. एक सुबह है जो पुष्कर ने जो लकड़ियों में क्या पाया, तो इसका उत्तर आपको यहाँ मिलेगा। One morning while Pushkar was in the woods he found an injured pigeon. देखो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, फाउंड इंजर्ड पिंजन। तो इसमें देखो कहाँ दे रखा है एन इंजर्ड पिंजन, बस यही इसका आंसर आपको टिक करना है। How did Pushkar feel when the pigeon flew away, तो उसको कैसा महसूस हुआ? It flew away leaving Pushkar filled with joy. तो इसमें आपको जॉयफुल लिखना है, ये जॉयफुल वाला आंसर इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है what did Pushkar do when he found the injured pigeon. उसने क्या किया? He took care of a pigeon diligently. तो इसका आंसर हो जाएगा आपके, उसने क्या किया, उसकी केयर की, ही टुक केयर it. ठीक है, इसका आंसर आपके डी ऑप्शन हो जाएगा। सेलेक्ट द अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन, इसमें आपको अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन ढूंढना है। Sailani's father is an officer, कहाँ पे ये? एन आई टी कंपनी, तो from N I T company इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है which of the following words is fly L Y suffix, इसमें आपको एल वाई सफिक्स बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके ये वाला जी डिलीजेंटली, ठीक है। तो इसका उत्तर आपके बी वाला ऑप्शन हो जाएगा, यही सफिक्स इसमें आपको सही लगा है। बाकी इस प्रकार से आपका जो पूरा पेपर है अलग-अलग सब्जेक्ट का आपके जो तीस तीस क्वेश्चन आएंगे वो मैंने पहले अपलोड कर रखा, उनको आप अच्छे से देख के जाना। और, और भी मेरे पास में जो वीडियो के रूप में अपलोड कर रखे हैं उन पेपर को देख के जाना, आपको काफ़ी फ़ायदा इससे मिलेगा। आपकी आठवीं बोर्ड की पूरी तैयारी यहाँ पे करवाई जाएगी, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना।